तो दोस्तों आज खेल खेल में यार मंगा लिया हमने intel का सबसे खतरनाक प्रोसेसर। अभी का भाई फेंक दिया डब्बा खुशी के कारण। यहाँ पे मैंने मंगा लिया भाई Intel i5 12th generation. Yes, last time हमने i3 पे अभी वीडियो बनाई थी, आई बटन से आप देख सकते हो, वो भी चीप इन द लाइन है, 8000 में आ जाता है। ये भाई i5 है, i5 सबसे ताबड़तोड़ अगर मैं बोलूं अभी करंटली, अगर आपका बजट भाई 40 50 60 70 हजार के पीसी का है तो ये प्रोसेसर आपके लिए है सर। आज इसको अलग अलग जीपीयू के साथ टेस्ट करेंगे, Games don't Games में ही सिर्फ नहीं, एडिटिंग वेडिटिंग भी देखने वाले। अगेन ये प्रोसेसर बहुत ज्यादा पावरफुल है, मैं बता रहा हूं आपको, अभी देखते जाओ भाई आरटीएक्स के साथ गेम खेलेंगे ऑन करके, आगे आपकी फेवरेट सारी एप्स वेप्स चलाने वाले। अगेन अगर आप pc build के लिए बेस्ट प्रोसेसर ढूंढ रहे हो ना, मैं खुद बता रहा हूं, मैं पर्सनली इसी को यूज कर रहा हूं अभी राइट now PC में, यस पीछे जो चल रहा है। तो हाँ, काफी कुछ रिसर्च के बाद लिया था, आओ एक बार हो जाए क्लोज ऑन। बाकी दोस्तों अब सबसे पहले अगर बात करें यार देखो प्राइसिंग की, तो ये अपना i5 का 12400F मॉडल है। एफ है तो एफ मतलब आपको ग्राफिक कार्ड चाहिए, वरना ये प्रोसेसर कुछ भी नहीं कर सकता है, कोई मिनिमम ग्राफिक तो चाहिए आपको। साथ में प्राइस देखो इसकी ऑनलाइन तो शायद यार 12,000 या 13,000 भी हो सकती है, बट हमने ऑफलाइन खरीदा था तो अराउंड 11,000 में मिल जाता है। इवन हमने पूरी डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, आई बटन पे देखना, दुकान उकान में गए थे ऑफलाइन और वहां से ये प्रोसेसर लिया था, आराम से मिल जाता है। बाकी अनबॉक्सिंग की क्या बात करें भाई, प्रोसेसर एकदम यार टॉप लॉन्च है। अब मजा आ जाएगा जब डब्बा उब्बा खोलोगे, चटकीला सा एकदम सा डब्बा लगेगा, रंग बिरंगा एकदम, थोड़ा इसमें ब्लू भी शार्प दिया गया है, साथ में i5 की ब्रांडिंग आ जाती है 12th generation, और साथ में LGA 1700 को ये सपोर्ट करता है, और ग्राफिक कार्ड के बिना नहीं चल सकता, अगेन बता देता हूँ। और इसको ओपन करते ही सबसे पहले अपना मेन प्रोसेसर आ जाता है, और ये जो 12th generation का डिजाइन है ना, ये मुझे काफी पसंद है। हाँ प्रोसेसर का देखते हो कुछ अतरंगा सा, मतलब ये बॉक्स टाइप का है। बाकी यहाँ फैन भी आपको इसके साथ एक काफी डिसेंट टाइप का मिलता है, मतलब ठीक ठाक। अपना चॉकलेटी वाला फैन था ना 10th generation का, उससे थोड़ा बेस्ट मिल जाता है, थोड़ा ये रसल एकदम मतलब मारपीट करने वाला जो होता है ना, उस टाइप का ये फैन लगता है, और ये काबिल है, मतलब इतना तो है कूल इनफ कर देगा ट्वेल्थ। इसके अलावा दोस्तों जो हम लोग पार्ट्स यहाँ पे यूज कर रहे हैं, क्योंकि प्रोसेसर आपका इतना कैपेबल है तो भाई पार्ट्स पे भी तो बात होनी चाहिए। देखो मदरबोर्ड यहाँ मैं जो आपको प्रेफरेंस दे रहा हूँ वो है भाई एमएसआई का pro H six one zero M D D R four वाला मॉडल। ये एक परफेक्ट मदरबोर्ड रहेगा, छह हजार रुपए का आ जाता है, इस प्रोसेसर के साथ मैच भी कर जाएगा, आराम से आप कर सकते हो। बाकी हाँ, मैं यहाँ पे जो यूज कर रहा हूँ, मेरे पास थोड़ा ओवर पावर, ये जो आप मदरबोर्ड देख रहे हो ना, ये है भाई सोनिक वाईफाई, और ये आता है एसरॉक की तरफ से। इनका बी सेवन सिक्सटी एम, ये बहुत हाई एंड मदरबोर्ड है, अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास का है। मैंने इसलिए ले रखा है क्योंकि मैं इस पे थर्टीन फोर्टीन पे भी आराम से जा सकता हूँ, इवन I seven I nine तक भी खींच सकता हूँ, क्योंकि इसका वीआरएम सेक्शन अच्छा है। आपको इतने महंगे मदरबोर्ड की जरूरत नहीं है, अगर पैसे हैं तो भाई इस तरीके से आप वेस्ट मतलब लगा सकते हो भाई फ्यूचर अपग्रेड के नाम पे। साथ ही साथ देखो मेरा जो मदरबोर्ड है ये वाला सोनिक वाईफाई, यहाँ पे अपने को DDR5 वाली रैम का सपोर्ट भी मिल जाता है, और 12th generation जो अपना है ना, ये दोनों को सपोर्ट करता है, DDR4 तो करेगा ही, बाकी 5 भी करता है, तो ये चीज अच्छी। बाकी जीपीयू काफी मेजर पार्ट हो जाता है, तो अगेन प्रोसेसर के साथ दो खतरनाक यहाँ उठा लिए भाई। एक आता है सबसे पहले RX 590 ये भाई आठ जीबी का जीपीयू है, दस हज़ार में आ जाता है। और एक मैं यहाँ पे लेके आ गया हूँ भाई आरटीएक्स का 4060 Ti, ये होगा ताबड़तोड़, मतलब ये व्हाइट कलर में, ये 3060 है यार मेरे पास जो है, ये दिखाने के लिए, और वो वाला लगा रखा है, ठीक है। तो उसका पूरा परफॉर्मेंस चेक मारेंगे दोनों जीपीयू के साथ, ताबड़तोड़ वाली जो परफॉर्मेंस वाला मजा है वो आ जाएगा। बाकी इंस्टॉलेशन तो यार सिंपल है, इसमें बताने की जरूरत भी नहीं है, सीधे प्रोसेसर आपको उठाना है, ताबड़तोड़ आपका रहेगा, मदरबोर्ड के स्लॉट में चबाट से मार देना एकदम खींच के, और स्लॉट बंद करके फैन यहाँ पे आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये सब बहुत ईजी प्रोसेस है। साथ ही साथ भाई एसएसडी वएसएसडी लगा लेना, pc build देखते हैं इसका हुआ तो जरूर लाएंगे। वैसे i5 twelfth पे मैंने काफी सारे pc build कर रखे हैं, आई बटन पे आपको एक दो मिल जाएंगे। बाकी इसके अलावा आप टेस्ट शुरू करते हैं। सबसे पहले बेंचमार्क बताऊं तो ये आप राइट now जो स्कोर देख रहे हो ये अपना i5 twelfth generation four hundred F का है, और ये काफी डिसेंट है स्कोर वाइज, तो देखो ठीक है, मतलब ये आई फाइव यार एक अच्छे बजट में आ जाता है, क्योंकि आई सेवन ये सब फिर बहुत महंगे होते हैं, और I three यार ठीक है एवरेज है, ये आई फाइव एकदम सुटेबल है प्राइस के अकॉर्डिंग। साथ में आर एक्स फाइव नाइनटी का ये एक आप स्कोर देख लो, और ये जो अब आ रहा है ये भाई अपना R T X forty sixty T I का है। तो सबका मैंने आपको एक ओवरऑल स्कोर दिखा दिया। देखो नॉर्मल अगर परफॉर्मेंस की बात करूं तो ये प्रोसेसर काफी कैपेबल है, मैं यहाँ पे बता तो रहा हूं, आप Streaming कर सकते हो, गेमिंग कर सकते हो, एडिटिंग करनी है हो जाएगी सर, एकदम टॉप लॉन्च वाली एडिटिंग। मैं खुद यार बोल तो रहा हूं, अपनी वीडियोस खुद मैं इसी प्रोसेसर पे एडिट कर रहा हूं। स्ट्रीम मैंने खुद यहाँ पे यार विंडोज 11 टाइम के आसपास में शायद इसी प्रोसेसर के ऊपर यार स्ट्रीम भी करी थी। और गेमिंग तो अभी ताबड़तोड़ आपको दिखाने ही वाले हैं। मतलब ओवरऑल देखा जाए सारे कंडीशन फुलफिल करता है, और आज के टाइम पे पचास साठ सत्तर हजार के pc build के लिए एक बहुत अच्छा प्रोसेसर हो सकता है, तो आपके सारे काम करा देगा सर। बाकी इसके अलावा आप इस पे Games खेलो या नॉर्मल जितने भी काम होते हैं आपके वर्ड एक्सेल पीडीएफ वीडियोस देखनी है, फोटोशॉप चलाना है, प्रीमियर प्रो चलाना है, लेयर्स में एडिटिंग करो, चार पांच छह कितनी चाहिए, हमने तो भाई बारह तक भी कर रखी है। इसके अलावा एंड्रॉइड Games भी आप इजिली खेल सकते हो, कोई भी ऐप जो भी आपके दिमाग में आ रहा है नॉर्मल सारे आप आराम से चला सकते हो। बाकी अब बात करते हैं पीसी Games की। चलिए फिर Games टेस्ट हो जाए दोस्तों। सबसे पहले GTA 5 के मजे लो। सबसे पहले हमने इसको आर एक्स फाइव नाइनटी पे चलाया। अगेन यहाँ पे एफपीएस आप नोटिस कर रहे होगे सौ से नब्बे आ रहा है। मैं अगेन आपको बता दूं जीपीयू काफी कुछ मैंडेटरी यहाँ पे गेम खेलेगा, आप देखते जाओ अभी बस। ये आर एक्स फाइव नाइनटी दस हजार के आसपास का है, तो इतने एफपीएस दे रहा है, कंसिडरेबल है। मैं तो ये बोलूंगा अभी अगर आपका बजट कम है तो आर एक्स फाइव नाइनटी ले लो, पर कल को आरटीएक्स जरूर डाल देना, क्योंकि ये देखो भाई अब ये जो परफॉर्मेंस आप देख रहे हो ये आरटीएक्स के साथ है। आरटीएक्स का हमने फोर्टी सिक्सटी टीआई यूज करा है और एफपीएस में आप देख सकते हो एक सौ चालीस, एक सौ पचास तक पहुंच गए। अगेन ये सारी Games हम लोग ten eighty P at very high ultra जिसे बोलते हैं, एकदम मक्खन मारी वाली, वो वाले पे खेल रहे हैं, जिसमें अपना एंटी अलियासिंग ये सब चीजें भी एक्स सिक्सटीन पे हमने कर दी है, सब कुछ एकदम top launch M S double A. तो वहां पे आपको इस तरीके के आरटीएक्स पे देख सकते हो। आरटीएक्स पे डायरेक्टली भाई पचास साठ एफपीएस यही जीटीए फाइव में प्लस हो गई। नेक्स्ट गेम साइबरपंक, और यहां तो आप एफपीएस का डिफरेंस देखना। सबसे पहले आर एक्स फाइव नाइनटी पे तीस से थर्टी फाइव एफपीएस आ रहे थे, तो ठीक है काम चलाओ अपना, बट ये तीस एफपीएस नहीं, आपके जो प्रोसेसर है ना वो करता है ताबड़तोड़, क्योंकि जैसे ही मैंने इसको आरटीएक्स पे शिफ्ट करा और आप देख सकते हो एक सौ तेईस एफपीएस। भाई सोच रहे हो कहां से हम कहां पहुंच गए, डबल से भी ज्यादा एफपीएस आने लग गए। ये आरटीएक्स की पावर है जो इस प्रोसेसर के साथ कंपेटेबल होकर मस्त एकदम दे रहा है आपको एफपीएस। साथ में मैंने इसको डीएलएसएस के साथ टेस्ट करा था, तब तो एक सौ अस्सी एफपीएस भी पहुंचने लग गए थे डीएलएसएस थ्री वाला, ठीक है। और उसके बाद जब मैंने आरटीएक्स ऑन करा, हाँ, आरटीएक्स के साथ भी आप खेल सकते हो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे हंड्रेड एफपीएस तब भी आ रहे थे। मतलब आप स्ट्रीम करो, गेम करो, करो फुल आरटीएक्स में ऑन करके कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, रिजल्ट आपके सामने। नेक्स्ट गेम मैंने फ्रोजा चलाई, अगेन आर एक्स 590 पे अपने 30 से 40 के आसपास ही एफपीएस रहेंगे, ना ज्यादा कम। आ, ये अपने फ्रोजा एक हैवी गेम है यार, 140-50 जीबी की तो गेम ही है, सोच के देखो, तो उस हिसाब से ठीक है। बट आरटीएक्स में यही चीज 100 प्लस एफपीएस जा रहे थे। आरटीएक्स के पास ना पावर है, समझ रहे हो ना, मतलब वो तो यार हाई एंड ग्राफिक कार्ड है, अगेन वो तो thirty five thousand twenty five thousand के आते हैं, तो थोड़ा कुछ तो होगी भाई बातचीत, तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो। नेक्स्ट गेम मैंने यहाँ पे असासन क्रीड चलाई और ये अपनी 60 से 70 एफपीएस आ रहे थे अराउंड आर एक्स 590 में अपने। डिसेंट है अगेन, एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है गेम, आप पर्सनली बताऊं तो काफी सही खेल सकते हो 60-70 एफपीएस में। बट आरटीएक्स में वही बात भाई 140 प्लस एफपीएस पे चली जाती है, तो ये डायरेक्टली भाई बहुत परफॉर्मेंस अप हो जाती है। तो मैं तो सिंपल बोलूंगा भाई प्रोसेसर तो बिल्कुल काबिल है, अभी खरीद लो, मौका मिल रहा है तो। बाकी हाँ अभी के लिए अगर पैसे कम है आर एक्स 590 के साथ pc build कर सकते हो, या आपके पास थोड़े ज्यादा है तो कोई और अच्छा जीपीयू। बट हाँ कल को जरूर भाई आरटीएक्स पे जरूर चले जाना है, आरटीएक्स के पावर अनलिमिटेड है भाई। कैसा लगा बताना कमेंट में। बाकी चलो इस वीडियो में इतना है, होप सो आपको वीडियो पसंद आया, बिल्कुल यार पसंद लाइक वाइक छोटो यार एकदम सब्सक्राइब तोड़ सकते हो, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।